ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सिर्फ दो सिम्टम्स के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं, जिससे आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं। दोस्तों, ये तो आप सभी जानते हैं कि कोई भी लक्षण देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, आप सिर्फ एक अनुमान लगा सकते हैं। तो उसी को ध्यान में रखकर वीडियो को देखा करें। और उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, अगर आपका देखिए प्रेगनेंसी का छठा महीना चल रहा है और छठे महीने में आपको अपनी कमर में मतलब बैक साइड या फिर आपको अपनी पीठ में या पेट के निचले हिस्से में बिल्कुल भी जैसे दर्द नहीं हो रहा है, तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। वहीं पर अगर छठा महीना लगते ही आपकी कमर में दर्द स्टार्ट हो जाता है, आपको अपने पेट में, पेट के निचले हिस्से में हल्का फुल्का दर्द होते रहते हैं और ये दर्द आपको कंटिन्यू मतलब नाइन मंथ तक रहता है, आपकी डिलीवरी तक रहता है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। माना जाता है कि जब गर्भ में लड़का होता है तो आपको बैक पेन की मतलब इन हिस्सों में आपको दर्द स्टार्ट हो जाते हैं, आपके मतलब कमर में, पीठ में, रीढ़ की हड्डी में या फिर आपके पेट के निचले हिस्से में। इस लक्षण को देखिए आप 90 परसेंट तक बिल्कुल सही मान सकते हैं। दूसरा लक्षण है दोस्तों, देखिए प्रेगनेंसी में वेट तो बढ़ता ही है, लेकिन अगर आपका वेट सिर्फ टमी एरिया में ही बढ़ रहा है, यानी आप पूरी प्रेगनेंसी नोटिस करते हैं कि आपका जो कमर वाला हिस्सा है ऊपर से खाली हो रहा है, आपको साइडों से बिल्कुल भी चर्बी नहीं है, सिर्फ आपका टमी एरिया ही बढ़ रहा है और उसका झुकाव नीचे की तरफ है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपका जो वेट है आपके मतलब थाइज में या बैक साइड ज़्यादा बढ़ रहा है और टमी एरिया तो देखिए बढ़ रहा है, लेकिन आपको साइडों से भी, कमर की दोनों साइडों से भी आपको अपना मतलब पेट भरा भरा सा लगता है, आपकी कमर भी मोटी हो रही है, तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। तो दोस्तों, इन दो लक्षणों से आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर करें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।